Hey people, welcome to artsstudymadeeasy. तो इसमें हमारी geography की सीरीज़ चल रही है, जिसमें हम आज अपनी इस सीरीज़ में class6 geography NCERT के चैप्टर नंबर 4 maps को कंटिन्यू करेंगे। इससे पहले हमारे दो lecture हो चुके हैं, अगर आप उन्हें नहीं देखें तो आप प्लीज़ देख लीजिए। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको हमारे lecture की पीडीएफ चाहिए तो आपको उसका लिंक हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। And do follow us on Instagram, हमारा पेज है artsstudymadeeasy for further updates. तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट lecture में, इस चैप्टर के फर्स्ट lecture में मैंने आपको maps के तीन टाइप्स और तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स के बारे में बताया था, जो कि है distance, direction and symbols. Second lecture में मैंने डिस्टेंस और डायरेक्शन के बारे में कंप्लीट कर दिए थे हम, कि मतलब क्या होता है डिस्टेंस और क्या होता है डायरेक्शन और स्केल, ये सब। आज हम मतलब हमारे मैप का थर्ड कंपोनेंट जो कि सिंबल्स है उसको पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं सिंबल्स को। Symbols, it is the third important component of the of a map. It is not, अब ये जो हमारा सिंबल है ये क्या है, ये तीसरा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है हमारे मैप का। It is not possible to draw on a map the actual shape and size of different features such as buildings, roads, bridges, trees, railway lines और a well. So they are shown by using certain letters, shades, colours, pictures and lines. तो यहाँ पे ये कह रहा है कि मतलब जैसे मान लीजिए अगर हमें कोई मैप ड्रॉ करना है, वहाँ पे कहीं पे रेलवे लाइन आ गया, रोड आ गया, स्कूल आ गया, कोई बिल्डिंग आ गई, तो अब उसको, अब वहाँ पे हम ड्राइंग तो नहीं बत-, बनाते फिरेंगे कि भाई अगर कोई स्कूल आए तो भाई उसकी ड्राइंग बनाओ, ये बनाओ, वो बनाओ। तो ये मतलब ये सही भी नहीं रहेगा एक मैप के लिए। और ये तो इसके लिए हम किसको यूज़ करते हैं, हमारे सिंबल्स को। जैसे मान लीजिए कोई कुछ सिंबल्स होते हैं, जैसे मान लीजिए कहीं पे रेलवे लाइन आ रही तो उसका एक सिंबल फिक्स किया गया है कि जहाँ जहाँ पे रेलवे लाइन आएगी वहाँ पे हम इसी को लिख-, यही लिखेंगे तो लोग समझ जाएंगे कि ये रेलवे लाइन को डिनोट कर रहा है। तो मतलब और ये जो हमारा सिंबल्स है ये क्या करते हैं, ईजिली कोई भी मतलब ये बिल्डिंग्स वगैरह जो हैं इनको ईजिली डिपिक्ट करना है अगर हमें मैप में, तो ये बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। अब ये सिंबल होते क्या हैं, तो ये सिंबल्स लेटर्स हो सकते हैं, शेड्स हो सकती हैं, कलर, पिक्चर्स या लाइन्स, ये सब मतलब इन सबसे कंबाइन हो गया, इन सब में से कुछ एक हमारे सिंबल्स बनते हैं हर चीज़ के। These symbols give a lot of information in a limited space. अब ये जो हमारे सिंबल्स हैं जो हमने अभी पढ़ा कि मतलब ये हमें हेल्प करते हैं बिल्डिंग्स वगैरह को डिपिक्ट करने में मैप में, तो ये हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल होते हैं क्योंकि एक छोटे से मैप में सारे इन सिंबल्स की हेल्प से हम सारी बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स वगैरह को डिपिक्ट कर देते हैं, जिससे हमको और ईजिली मतलब हर चीज़ के पता चलता है। तो ये हम कह सकते हैं कि भाई एक छोटे से स्पेस में ये सिंबल्स हमारे लिए बहुत सारी इन्फॉर्मेशन कैरी करते हैं। With the use of these symbols map can be drawn easily and are simple to read. In symbols की हेल्प से हम मैप आसानी से बना सकते हैं और उसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। अब जैसे अगर हम यहाँ पे एक एग्जांपल लेके आपको बता सकते हैं कि मान लीजिए कोई हम ऐसी लोकेशन पे हैं, ऐसी प्लेस पे हैं जहाँ की हमको लैंग्वेज नहीं पता है, तो हमारे पास अगर उसका मैप है तो ये क्या ये ज़्यादा मतलब ये सही रहेगा उस लोकेशन को घूमने के लिए? तो हाँ भाई सही रहेगा, क्योंकि मैप की जो लैंग्वेज होती है वो यूनिवर्सल होती है, जो भी उसमें सिम्बल्स रहते हैं वो यूनिवर्सल रहते हैं कि भाई ये सिंबल इस चीज़ के लिए फिक्स किया गया है, तो ये पूरे हर जगह जो भी मैप बनते हैं उनमें ये सिंबल कोई वही स्पेसिफिक चीज़ को डिपिक्ट करेगा। अब यहाँ पे जैसे वही चीज़ लिखा है कि even if you don't know the language of an area and therefore can not ask someone for directions, you can collect information from map with the help of these symbols. Map have, have a universal language that can be understood by all. Map के पास उसकी एक यूनिवर्सल लैंग्वेज है जो सिंबल्स की, जो कि सबके पास द्वारा समझी जा सकती है। There is an international agreement regarding the use of these symbols. These are, these are called conventional symbols. अब यहाँ पे बताया, अब जैसे मैंने बताया कि भाई यूनिवर्सल अभी बताया कि भाई सारे मैप एक स्पेसिफिक सिंबल्स के हिसाब से बनते हैं, तो वो जो सारे इंटरनेशनल एक एग्रीमेंट हुआ था कि भाई जितने सिंबल्स होते हैं, ये जो जितने सिंबल्स होते हैं इनका एक एग्रीमेंट हुआ है कि ये चीज़ इसको डिनोट करेगा, ये चीज़ इसको, तो ये जो मतलब एग्रीमेंट के हिसाब से वाले जो सिंबल्स होते हैं उनको हम कन्वेंशनल सिंबल्स कहते हैं। ये हम आगे फिगर में देखेंगे। आगे देखते हैं, some of the conventional symbols are shown in the figure. अब आगे ये जो हमारे ये वाला फिगर है इसमें कन्वेंशनल सिंबल्स बताए हैं। Conventional symbols various colours are used for the same purpose. अब ये जो हमारे कन्वेंशनल सिंबल्स होते हैं इसमें कुछ कुछ कलर भी होते हैं कि मतलब ये कलर भी बताते हैं कि कलर की यूज़ को भी यहाँ पे स्पेसिफिक रखा गया है। जैसे कि अगर हमें ब्लू कलर से कुछ दिखाना है नदी, तो हमेशा हम देखते हैं कि हर मैप में वाटर को, रिवर को, लेक को ब्लू कलर से डिनोट किया गया, माउंटेन्स को ब्राउन कलर से और ग्रीनरी को ग्रीन कलर से। तो इसमें कह रहा है कि भाई सिंबल्स को भी फिक्स रखा गया है, सॉरी कलर्स को भी फिक्स रखा गया है। For example generally blue is use for showing water bodies, brown for mountains, yellow for plateau and green is use for the plains. अब जैसे ये हम हमारे कुछ कन्वेंशनल सिंबल्स हैं, इनको हम देख सकते हैं कि भाई रेलवे लाइन में जो ब्रॉड गॉज होते हैं, चौड़ी पट्टी वाले, तो उनमें ये वाला सिंबल है हमारा, एक मिनट, हाँ ब्रॉड गॉज के लिए ये वाला है, मीटर गॉज के लिए ये वाला, रेलवे स्टेशन के लिए ये वाला सिंबल है, रोड्स के लिए है, ये देख सकते हैं आप, इंटरनेशनल बाउंड्रीज वगैरह के लिए, हर एक चीज़ के लिए यहाँ पे कन्वेंशनल सिंबल्स में मतलब हर एक चीज़ को बताया गया है, एकदम एग्रीमेंट के हिसाब से फिक्स रखा गया है कि जितने भी maps बनेंगे उनमें अगर इन इन प्लेसेस को मेंशन करना होगा तो हम यही यही सिंबल्स यूज़ करेंगे। जैसे यहाँ पे छतरी, मॉस्क्यू, इन सब का फिक्स रखा गया है, पोस्ट ऑफिस वगैरह का, और टेलीग्राम ऑफिस, पुलिस स्टेशन। यहाँ पे मैंने आपको बताया कि भाई इसमें हम लेटर्स का भी यूज़ करते हैं, कलर्स का भी यूज़ करते हैं, तो ये सब इसमें दिख रहा है कन्वेंशनल सिंबल में। आगे देखते हैं, ये जैसे कि ये एक एग्जांपल लिया था एन सी आर टी में, सुंदरपुर विलेज करके है, तो यहाँ पे हम ये देख सकते हैं कि ये हमारी हो गई मटा रोड हो गई, ये रिवर बॉडीज़, ये ग्रीनरीज मतलब पेड़ पौधे हो गए, और ये मंदिर चर्च वगैरह हो गया। हर एक चीज़ को अच्छे से सिंबल्स की हेल्प से इसमें अच्छे से बताया है, ये आप देख सकते हैं। आगे देखते हैं स्केच के बारे में। अब सिर्फ सिंबल से कोई भी चीज़ को डिपिक्ट करना पॉसिबल नहीं है।
तो अब देखते हैं sketch. A sketch is a drawing mainly based on memory and spot observation and not on not to scale. Sometimes a rough drawing is required of an area to tell where a particular place is located with respect to other places. तो इसमें कह रहा है कि भाई स्केच जो है ये स्केल पे नहीं डिपेंड करता है कि अगर हम कोई भी जगह का कोई भी प्लेस का स्केच बना रहे हैं तो वो इस पे नहीं डिपेंड कर डिपेंड करता कि हम उस स्केच को स्केल से डिपिक्ट कर रहे हैं या नहीं। स्केच बस एक नॉर्मल मेमोरी की एक ड्राइंग होती है, स्पॉट ऑब्जर्वेशन होता है कि भाई ये एक रफ स्केच है, इस लोकेशन का आपको यहाँ पे जाना है ऐसे करके। Sometimes a rough drawing is, आपको यही कह रहे हैं कि भाई कोई भी एरिया अगर हमको मान लीजिए कहीं पे जाना है तो उसकी एक कभी-कभी जब नहीं समझ में आया, नहीं अंडरस्टैंड हो पाता है तो कहीं कभी-कभी एक रफ स्केच की ज़रूरत पड़ती है, रफ ड्राइंग की ज़रूरत पड़ती है उस लोकेशन को, उस लोकेशन की मेमोरी को अच्छे से मतलब मेमोराइज करने के लिए हमें एक स्केच की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे उसी की बात हो रही है। Suppose you want to go to your friend's house but you don't know the way. अब जैसे कि हो गया, यहाँ पे एक एग्जांपल लिया है मैं एनसीईआरटी में कि मान लीजिए आपको अब कहीं जाना है, अपने दोस्त के घर ही जाना है, पर आपको रास्ता नहीं पता है, तो वो बताएगा कि भाई आप ऐसे इस रोड पे यहाँ पे जाओ, वहाँ पे आपको ये मिलेगा, मतलब एक रफ ड्राइंग आपको बना के दे देगा कॉपी में। अक्सर ऐसा मतलब स्कूल टाइम में हम लोग अक्सर कह करते थे, जब हम लोग को कोई दोस्त के यहाँ या कोई जाना था तो वो मतलब बताते थे कि भाई यहाँ से जाओ, इस रास्ते में जाना, इधर मुड़ोगे तो यहाँ पे हैंड पंप दिखेगा, आगे जाओगे तो ये मंदिर दिखेगा, इधर ये दिखेगा, उधर वो दिखेगा, ऐसे करके एक स्केच बनाते हैं, एक रफ ड्राइंग बनाते हैं कोई भी लोकेशन का। तो your friend may make a rough drawing to show the way of, अब जैसे, जैसे कि अभी हम बताए कि भाई आगे गया ये ये, तो ये एक रफ ड्राइंग हो गई। अब अगर कोई किसी से पूछे, मान लीजिए आप अपने दोस्त से पूछते हैं कि भाई तेरा घर कहाँ पे है, तो बताएगा कि देख ऐसे आना, फिर ये चौराहा मिलेगा, इससे राइट मुड़ जाना, फिर ये हैंडपम्प दिखेगा, फिर ये दिखेगा, फिर ये दिखेगा, यहाँ पे इस कलर का मेरा घर होगा, ऐसे करके एक आपको ड्राइंग बना के समझाएगा। तो इस तरह के जो maps होते हैं, रफ ड्राइंग्स होती हैं, इनको हम स्केच मैप कहते हैं, इनको हम। तो अभी हमने सिंबल्स के बारे में पढ़ा, कन्वेंशनल सिंबल्स देखे। अब हम देखते हैं प्लान की हमारा प्ला, प्लान होता क्या है। A play, a plan is a drawing of a small area on a large scale. अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि भाई हमारा प्लान क्या होता है, कोई भी एक स्पेसिफिक लोकेशन का ड्राइंग लार्ज स्केल में। अब लार्ज स्केल मैंने आपको फर्स्ट lecture में बताया है कि भाई कोई चीज़ को अच्छे से डिनोट करना है, डिपिक्ट करना है, तो हम लार्ज स्केल का यूज़ करते हैं। लार्ज स्केल हमेशा छोटी एरिया को डिपिक्ट करने के लिए यूज़ होती है। A large scale map gives lot of information, but there are certain things which may be sometimes want to know. For example, the length and breadth of a room which can't be shown in a map. अब इसमें कह रहे हैं कि भाई हमारा जो लार्ज स्केल मैप होता है कोई भी एक स्पेसिफिक लोकेशन का, ये हमको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देता है, a lot of information it provides us. तो अब हमको अब जैसे अब कुछ कुछ कभी कभी हर चीज़ में कुछ ना कुछ कमियां रहती हैं, तो यहाँ पे क्या है कि भाई अगर हमें लार्ज स्केल मैप अगर हम ड्रॉ कर रहे हैं तो उसमें अगर हमको कोई एक रूम बनवाना है, रूम का लेंथ और ब्रेड्थ तो नहीं पता चलेगा क्योंकि मैप ये सब नहीं बताता है। अच्छा, यहाँ पे ये प्लान कह क्या रहा है, जैसे मान लीजिए अगर आपको कोई घर बनवाना है कि मतलब हमको एक घर अपना बनवाना है, तो आप किसी इंजीनियर के पास जाएंगे, वो आपको एक रफ स्केच बना के देगा, एक रफ ड्राइंग बना के देगा, एक पूरा प्लान बना के देगा कि भाई अगर आपका मतलब कुछ लिमिटेड स्क्वायर फीट की आपकी ज़मीन होगी तो वो इस हिसाब से आपको हर एक रूम, हर एक चीज़ का डेकोर्स बना के देगा कि भाई आप इतने से इतने स्क्वायर फीट में आपका ये रूम रहेगा, इतने से इतने स्क्वायर फुट में आपका ये रहेगा। हर चीज़ को एक लेंथ, ब्रेथ, एक डिस्टेंस विस्टेंस हर चीज़ मेज़र करके वो आपको डिपिक्ट करके देगा, जिससे आप उसको अच्छे से ड्रॉ कर सकें, अच्छे से आप सॉरी अच्छे से आप उसको बनवा सकें। तो उसमें एकदम एग्जैक्ट मतलब एकदम अगर हम कहे जाएँ तो एकदम वो हमारे पूरे घर को उस पेपर में उतार देगा, उसको हम प्लान कहते हैं। तो at that time we can refer drawings drawn to scale called a plan. अब ये जो हमारी ड्राइंग्स होती हैं ये एक स्केल के मुताबिक ही बनेगी, क्योंकि अगर मान लीजिए हम उसमें ये कर सकते हैं कि भाई अगर हमको एक कुछ स्क्वायर फीट की ज़मीन का पूरा स्केच आपको एक पेपर में डिपिक्ट कराना है तो आप उसमें ऑब्वियस सी बात है लार्ज स्केल यूज़ करेंगे, जैसे कि मैंने अभी बताया आपको। तो इन सबको एक डिनोट करने के लिए, एक एक्चुअल मेज़र के साथ बताने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, प्लान का, क्योंकि वहाँ पे हमारा जो मैप है वो थोड़ा उसमें कमियाँ रह जाती हैं, इसलिए हम प्लान का यूज़ करते हैं। इसी के साथ प्लान के साथ हमारा जो मतलब कंप्लीट होता है ये चैप्टर नंबर 4 maps. इसका, इसके नेक्स्ट lecture में हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। So thank you for watching and stay tuned with us.